तो हेलो गाइस कैसे हैं अब सबी लोग फिल्कम बैक टू माई यूटूब चैनल तो आज हम दूबारा खेलने जा रहें जीटे फाइब तो आपको पहले वाले एपिसोड में पता होगा कि माइकल किणना पोच चुगा था तो उसे फ्रेंकली इन रेस्क्यू करा के लाया था उससे पहले माइकल और ट्रैवर में काफी लडाय हो गई थी क्यूकि वह तो क्योंकि ट्रैवर नौर्थ यंग टेंश चला गया था तो माईकल की कवड देखने तो माईकल की कवड तो थी नहीं वो फर ब्रेंकल की थी उससी वाज़े से काफी मिसंडरस्टैंडिक उगए थी उन दोनों के बीच में तो फिर महाँ पे कुल लोकल गुंडे आ गए थे तो वही सब सीन हुआ था माइकल को फिर किड्नाप कर लिया था फिर फ्रैंकलीन काफी टाइम से उसके कॉल लगा रहा था लगनी रहा था फिर लैस्टर सो उसकी लोकेशन निकाली थी तब जाके इनको पता चला तो फिर उसके बाद फ्रैंकलीन से रैस्क्यू करा कर तो आज हमें सल्मॉन से मिलने जाना है आपको पता है कि मैकल के एक ड्रीम है फिलम प्रडूसर बनना तो आज हमें उसी के पास मिलने जाना है तो चलते हैं तो गाईस हम पहुचने वालना है सल्मॉन के वहाँ के studio तो आगे से left है तो guys हम पहुच चुके हैं तो वो वह सामने क्या हो रहा है वैसे में गर 2 minutes गाड़ी पीछे लेते हैं सामने देखते हैं क्या हो रहा keep clean तो ये साइस इसे जानता हूँ मैं तो guys यहाँ Salman को मारा जा रहा है यह कुछ लोकल गुंड़ना है जिनम पकड़ के लाये थे यह पिटे भाग गए वैसे तो जल्दी गाड़ी लेके निकलना पड़ेगा उनके पीछे तो रेंजरोवर यह वैसा रेंजरोवर है तो जल्दी भाई कितनी बुरी गाड़ी है यह तो गाइस वो हास से ना निकल गए यह जल्दी गाड़ी भागानी पड़ेगी जैसे ज़्यादा दूर तो अभी गए नहीं होंगे आल्मोस्ट तो चल्दी लोकेशन तो सामने ही दिखा रहा है तो जल्दी निकलते हैं तो यहां के बंदे बता नहीं क्या ही गाड़ी चलाते है तो गाइस हमें मिल गए हो तो इनके थोड़ी खाल में मसाला देना अच्छा होगा वही कतनी गंदी गाड़ी भगा रहा है तो गया एक बंदा ही भाग रहा गाइस कहां जा रहा रुख जा तो गाइस गए हमें जल्दी यहां से निकलना पड़ेगा ताकि पुलिस नाप पड़ेगा जल्दी निकलता है एक बार सल्मान को भी कॉल कर लेता है बता देता है उसे तो गाइस हमारी उससे बात हो चुकी है वो कहा रहा ठाइंक्यू मेरे को बचाने के लिए तो अभी हमें लैस्टर के बाद जाने उसका कॉल आयता मिरे पास उनने भी बुलाया कुछ काम के लिए और डैविन भी आया है वहां तो जल्दी चलता है कि अब मार्क लगा लेता है लस्टर लस्टर तो गाइस जल्दी चलता है तो गाइस हम पहुचने वा रहे हैं यहां से सीध आई है अल्मोस्ट तो हम पहुच चुक हैं वह जो नीचे देख रही है वही है उसकी बिल्डिंग यहां लैस्टर रहता है छुप के रहता है जाद अतर तो तो हम पहुच चुक हैं तो जल्दी अंदर चलके बात करते हैं लैस्टर से क्या सीन है पूरा तो गाइस मेरी बात हो चुक है लैस्टर से तो हमें एक बंदी के बाद जाना है जो एफाइवी बिल्डिंग में काम करता है बढ़कर तो इसके अमें कपड़े लेकर आना है तो चलके उस बंदे से बात करते हैं अगर वो काईदी समझ जाए तो ठीक है परना तो आपको पता ही है तो उसका जादा दूर नहीं है अभी तो वह से फाइवी बिल्डिंग से निकल लोगा तो हम उसका पीछा करना है तो निकलते हैं गाइस काईस हम पहुचने वाल है तो हम पहुच चुके हैं या फाइवी बिल्डिंग के हम पार्किंग में आ गए तो वो यहीं से आएगा तो थोड़ी दिर हम बेट करते हैं एक गाड़ी तो आई पर शायद यह नहीं है उसकी रैट गलर की गाड़ी है गाइस तो होल्ड करके रखते हैं तोड़ी दिर तो गाईस हमें आदा गंटा हो गया तो लाल गाड़ी भी आ चुकी है तो इसी में है तो जल्दी इसका दीरे दीरे पीछा करना है घर तक तो हमें काफी डिस्टैंस बना के रहना इस बंदे से उसे पताना चले यह बंदा रैड़ लाइट भी फॉलो कर रहा है ऐसे तो काफी टाइम हो जाएगा तो कोई नहीं थोड़ी देर ही वेट कर लेते हैं तो गाईस काफी देर हो गई हमें रैड लाइट चल चुकी तो इसका घर जादा दूर नहीं है साइड में है तो जल्दी से मैं इसके आगे निकाल देता हूँ और इसके आगे जाके साइड में लगा लेता हूँ यह साइड रैट मुलेगा तो गाईस थोड़ी देर होल्ड करके रखते हैं जब वो नीचे उतरेगा तो इसके घर में जाके इससे बात करेंगे तो गाईस यह निकल चुका है गाड़ी से तो हम भी चलते हैं थोड़ी देर लफसे जाने तो आगे तो चलते हैं गाईस जल्दी जल्दी तो वो जा रहा तो हमें थोड़ा लॉंग रहना इससे एक बार यहां कवल ले लेता हूँ मैं तो चलो गाईस इससे बात करके आता हैं काईदे से समझाते हैं इससे थोड़ा एक है बड़ा कम जोर बतना ता है तो यह तो पैसो में ही मान गया मुझे लगा कर ज्यादा करेगा तो सिदग कटा लेंगे मत्य बजाके निकल लेंगे पर एक काफी दिमाग दारता इस लम से पैसे लिए हमें ड्रैस देदी तो गाईज हम निकलते हैं जल्दी यहां से अब तो गाईज हम पहुच चुके हैं ब्लैस्टर के सीग्रेट बेस में तो यहां उपर चलके बात करते हैं क्या सीन है पूरा तो गाईज मेरी बात हो चुकी है ट्रैकलीन से तो हमने ट्रैवर को भी बोला था कि एफाइबी बिल्डिंग में तू भी चल पर वो नहीं चला तो इसी बात पर फ्रैकलीन थोड़ा बोला था कोई निकाईज हमें करना पड़ेगा तो ये हम देखते आगे क्या होता तो चलो गाईज आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छित लगियो तो वीडियो को जाएके लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो हाँ पैल आइकिन भी जबा देना चलतो चलो तो गाइस मिलता अगली वीडियो में जब तक